फ्रेंड्स, सुबह जल्दी में बच्चों के लिए या पति के लिए टिफ़िन बनाना चाहते हो, वो भी इडली सांभर तो इजी तरीके से बनाए, जो कि एक ही कढ़ाई में इडली और सांभर दोनों एक ही टाइम पर बन के रेडी होगी। फ्रेंड्स, मेरे रेसिपी अगर अच्छी लगती होगी तो एक लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कर देना और मेरे चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और इसे कैसे जल्दी में बना के रेडी करे, बनाने के लिए चले। इसके लिए मैंने ली हूँ एक कटोरी मटर ले ली हूँ, वो भी कच्ची मटर, हरी मटर छिलके, और एक मिक्सी जार ले ली हूँ और इसमें उतने ही मटर ऐड कर दी हूँ। और इसमें दो हरी मिर्ची ऐड कर दूँगी और थोड़ी सी लहसुन छील के रखी थी, चार पाँच सात आठ कलियाँ ऐड कर दी हूँ। और थोड़े से पानी ऐड करके उसको मिक्सी में प्यूरिट बना के रख देंगे। तो इसे प्यूरिट करने के बाद अभी ये प्यूरिट हो गया, इसको एक कटोरी में खाली कर देंगे और इसमें बाउल में खाली करके इसको साइड कर देंगे। तो उसी मिक्सी जार में ही मैंने एक टमाटर काट के ले ली हूँ और इसमें भी एक हरी मिर्ची ले ली हूँ, थोड़ी सी अदरक के टुकड़े ले ली हूँ और सात आठ लहसुन की कलियाँ ले ली हूँ। और इसमें भी थोड़ा सा पानी दो तीन चम्मच ऐड करके इसको भी प्योरिट बना देना है और मिक्सी में इसको प्योरिट बना के इसको भी साइड करके हम रख देंगे। अभी ये प्योरिट हो गया, इसको साइड कर देते हैं। और हम पहले से ही डोसा बैटर बना के रखे हैं और उसे अभी हम ले लेते हैं। आप चाहो तो सूजी से भी बैटर बना सकते हो तुरंत। मैंने डोसा बैटर थी तो उसी में ही वो जो मटर का हम लोग पीस के रखे थे वही मटर को इसी के अंदर ऐड कर देंगे, क्योंकि हरी मटर की इडली बन के रेडी होगी तो अच्छी लगेगी। लेकिन मैंने बैटर थी तो उसके अंदर ही मटर का पिसा हुआ ऐड कर दी। आप अगर तुरंत बनाना चाहते हो तो वही मटर के पिसी हुई में सूजी ऐड करके बैटर बना सकते हो और इसको इडली बना सकते हो। और अब मैंने गैस में कढ़ाई ले ली हूँ और तेल ऐड कर दी हूँ दो चम्मच और इसमें आधी चम्मच जीरा ऐड कर दी हूँ। और जीरा का जैसे चटकार आ जाए तो एक कटोरी प्याज काट के रखी थी वो भी ऐड कर दूँगी। और प्याज थोड़ी सी गोल्डन ब्राउन होने तक भुनेंगे और प्याज जैसे ही थोड़ी सी गोल्डन ब्राउन हो जाएगी तो उसके अंदर हम सारे मसाले ऐड कर देंगे। तो एक चम्मच मिर्ची पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करके उसको अच्छी तरह से एक मिनट के लिए फिर भून लेना है। और इसके अंदर हम लोग जो प्योरिट बना के रखे टमाटर हरी मिर्च का, वो भी इसके अंदर ऐड करके इसको भी भुनना है। तो उस धोके जो थोड़ा पानी थे वो भी ऐड कर दिया हूँ। तो इसको अच्छी तरह से भून लेना है दो मिनट तक।
फिर इसमें स्वाद अनुसार उसके लिए नमक ऐड कर देंगे और थोड़ा पानी भी इसके अंदर ऐड कर देंगे। ये जब तक मसाला उसके अंदर भुनेगी तब तक उसी के अंदर ही हम इडली को स्टीम कर लेंगे। तो उसी कढ़ाई में ही नीचे मसाला है, थोड़ा पानी ऐड कर दी हूँ मसाला में और पाँच मिनट तक ये स्टीम जब तक होगी तब तक मसाला भुन जाएगी। तो उसके अंदर मैंने इडली स्टीमर डाल दी और उसी इडली के खाने में इडली के बैटर भर दी। दो स्टैंड है, दोनों इसके अंदर भर दी। अब ऐसा तपेली कढ़ाई लेना जो दोनों सेट हो जाए उसमें। तो इसमें दोनों सेट हो गई। तो मैंने एक साथ ही इधर मसाले भी बन गया और इधर इडली भी बन गई। सुबह जल्दबाजी में बच्चों के लिए, पति के लिए बनाना हो तो इसे आसान तरीके से बनाइए। तो अभी इसको ढक देना है और पाँच मिनट बाद निकाले तो ये इडली भी स्टीम हो गया है। अभी हाथ में नहीं चिपकता है, चिप एकदम स्टीम हो चुकी है। इसको अभी निकाल देंगे एक एक प्लेट और मसाला नीचे से भी भून गई होगी। तो अभी थोड़ा बहुत बाकी है तो उसको और दो मिनट तक उसको ऐसे चम्मच से चला लेना है और अच्छी तरह से उसको भी भून लेना है। और ये जब तक लो टू मीडियम में भुनेंगे तब तक मसाला से तेल जब तक अलग हो जा रहा है तब तक हम इडली के स्टैंड से इडली को निकाल देंगे। और इडली को निकाल के हम उस वो मसाले जो फ्राई किए हैं या पक रहा है उसके अंदर हम ऐड कर देंगे। तो एक साथ ही इडली सांभर मसाला पक के रेडी हो जाएगी और आप लंच बॉक्स से पैक करके या लंच में टिफ़िन में दे सकते हो खाने के लिए। अब ये सारे इडली निकल गया और उसी मसाले में हम एक एक करके ऐड कर देंगे। और मसाले में आप चाहो तो थोड़ी सी खट्टी के लिए आमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हो और थोड़ी सी चीनी भी ऐड कर सकते हो। मैंने पहले ऐड नहीं की थी तो उसके बाद थोड़ा सा अभी ऐड कर दूँगी चीनी। तो क्योंकि वो खट्टी मीठी का बैलेंस से अच्छी लगेगी और टेस्टी भी लगेगी। और अभी ये देखो एक ही साथ इडली सांभर बन के रेडी हो गया। और मैंने पहले चीनी नहीं डाली थी तो इसके लिए बाद में डाल दी और थोड़ी सी धनिया भी ऐड कर दी। और ये एक साथ ही इडली मसाले सांभर सब एक साथ उसका फ्लेवर आ जाएगी एक ही साथ बन के और वो भी कम समय में रेडी हो गई। और उसे अभी खाने के लिए सर्व करो या टिफ़िन में भर के देने के लिए सर्व करो, कैसे भी करो, जल्द में सुबह सुबह रेडी होगी एक ही साथ में और एक ही कढ़ाई में कम समय में बन के रेडी होगी। और आपका समय भी बच गया और गैस का खर्चा भी कम हो गया और कम टाइम पर नाश्ता बन के रेडी हो गई। और मेरे रेसिपी अगर अच्छी लगती होगी तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना। और मेरे चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना, प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends.